आदाब जैहिंज जै भारत मैं मुहम्मद तौफिग बीटियस न्यूस एंटीवी चनल में आपका ऐसे बाल करता हूँ आईए देखते आज की ताजा खबार वारांसी पुलिस कमिस्रेट अंतरगत थाना जैदपुरा कासी जोन में 27 जन्वरी हत्याकान में मुख्य आरोपी को गिरत्तार कर लिया गया है बड़ी ही शातिर तरीके से हत्या करके छत पर फेका गया था सब जिसके बाद पुलिस चानबीन में जुटी और चानबीन के उप तिनांक दो फर्वरी को पुलिस के हाथ मुख्य आरोपी लगा। मुख्य आरोपी के गिरत्तार होने के बाद पुलिस कमिस्रेट 80 जोन ADCP आरेज गौतम जी द्वारा हत्याका सफल अनावरण करते हुए हत्या आरोपी को नियाइक हिरासत में जेल भेजा गया 27 जनवरी 2023 को कमल गाह मुखला अना जैदपुरा अंतरगत इक्राम नामग व्यक्त की मकान की छत पर तहमत से गला गोट करके हत्या कर दी गई थी इस संबन में पुलिस इस्टेशन जैदपुरा में अभियोग पजी करत किये ले था अनके संबन में प्रभाणी रिजचक जैदपुरा की नेतरग में एक टीम का गठन किया गया उस टीम ने सारे साक्षों को संकलित करते हुए CCTV फुटेज, सर्विलांज वब भुरेंसिक से साक्षों को लेते हुए एक अभियुक्त को गिरपतार किया है नूरूल हसन उर्क बाबू चे पुश्टाच की गई तो उसने अपना जुर्म कभूल किया है और ये हत्या अबैज सम्मन्धों को लेकर के पारित की गई इस पुरी टीम के उसा वर्दन हे तो दस ज्याद नगत पुरुषकार से पुरुस्टर किया जाएगा इसका अभीकत का कोई अपरादिक इतियास प्राप्त नहीं हुआ है फिर भी इसका अपरादिक इतियास रिमान लेकर के गयाद किया जाएगा और परयाप्त निरुधात्मक कारवाही भी संपन कराई जाएगी झाल